और यह है मारा डिजिटल वेइंग स्केल तो यहां से यह अपने से अउन कर लेना है तो चलो अब हम चलते हैं कबाड़ी वाले के पास उसकी मशीन पर देखेंगे कि इन तीनों बैक्स का वेट क्या आता है हेलो गाइस वेलकम बैक्टो माई यूट्यूब चैनल तो कैसे हो आप सभी उमीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगी तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे हाव टू चेक वेट आफ यॉर लगेज बैक्स तो हच की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इन लगेज बैक्स का वेट कैसे चेक किया है जो ये bag है इस bag में मेरे सारे utensils हैं तो मैंने पहले packing पे videos बनाई हुई है तो आपने videos देखी नहीं है तो आप देख सकते हो मेरे channel में होगी और मैं description में भी दे दूगा तो इस bag में मेरे सभी utensils हैं तो इस bag में 90% utensils हैं और जो space बच गई थी उसमें मैंने clothes रख दिये थे और ये जो bag है इसमें मेरे सभी clothes हैं तो सारे clothes है इस bag में और ये दोनों bags जो हैं दोनों पूरी तरह से बरे हुए हैं यानि इन में कोई भी space खाली नहीं है इन दोनों bags में हम 23-23 kg कर सकते हैं तो अभी हम weight करेंगे कि इतना आता है 23 kg से कम आता है कि ज्यादा आता है और इसके इलावा एक हमारा cabin bag होता है तो वह भी यहीं पर पड़ा है तो उसका भी check करेंगे कि उसका weight कितना आता है उसमें हमें 7 kg allowed होता है और weight हम दो method से check करेंगे एक तो है मेरे पास digital weighing scale जो मैंने Amazon से मंगवाया है यह पढ़ा है यह देखो यह मैंने Amazon से मंगवाया है तो पहले हम इससे weight चेक करेंगे इन दोनों bags का और cabin bag का इसके बाद हम इन bags को और cabin bag को कबाड़ी वाले के पास लेके जाएंगे तो कबाड़ी वाले के पास क्या होता है एक बड़ी machine होती है तो इस पे हम bags को रखके देखेंगे कि कितना weight आता है तो उससे हमें यह पता चल जाएगा कि यह जो है digital luggage weighing scale यह कितना accurate है यानि इसकी accuracy कितनी है तो अगर तो यह 100% accurate हुआ तो तो आपको बहुत फाइदा होगा क्योंकि आपको फिर कबाड़ी वाले के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप सिर्फ इससे weight करा सकते हो तो इसका link भी मैं आपको description में दे दूँगा सबसे पहले हम इससे weight चेक करेंगे और फिर हम जाएंगे कबाड़ी वाले के पास तो चलो वीडियो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दो और bell icon पे press करके all पे click जरूर कर देना तो चलो वीडियो शुरू करते हैं तो यह है यार हमारा utensils वाला बैग तो सबसे पहले हम इसका weight करते हैं और देखते हैं कि इसका weight digital weighing scale की मदद से कितना आता है और यह है हमारा digital weighing scale तो यहां से यह से चाहां से अपने से अन कर लेना है और इसके बाद यह जो बटन है यहां से मैंट सैट होती है जैसे हब देखो के स्वींट में इस ने यहां पर बैक के उपर ऐसे लगा देना है और इसके बाद पूरी जान लगा के इस बैक को उठाना है कि तो अभी यह वेट कर रहा है तो वेट कर दिया है इसने मैं आपको दिखा देता हूं कि इसका वेट कितना है तो जिस बैग में मैंने अपने यूटैंसिल्स डाले थे तो इस बैग का वेट आ चुका है 22 kg 560 g तो अब भी ठीक है इसमें वेट पूरा ठीक है 22 kg 560 g अब हम चेक करते हैं दूसरे बैग का उस में कितना आता है यह है हमारा क्लोट्स वाला बैग तो अब हम इसका वेट करते हैं उसका यूटैंसिल्स वाले काया 22 kg 560 g इसका देखते हैं कितना आता है तो यह है यार हमारा क्लोट्स वाला बैग तो इसका वेट हम देखते हैं कितना आ रहे है कि रूख जाओ ना है कि रूख जाओ ना है कि तेई-चौवी ते कुम मिल जा रहा है रूख इन्हें रूख ना हुंदा है मतलब पता लाग रहा है मन तेई-चौवी तो इसका वेट यार 23 या 24 किल्लों होगा बाकि हम कबाड़ी वाले के दिखान पर पता करेंगे तो अब ल तो अभी यहार हमने दोनों चेक-इन बैक्स और कैबिन बैक का वेट कर लिया है और डिजिटल वेइंग स्केल के साथ किया है दोनों ही चेक-इन बैक 23 किल्लों वाले और कैबिन बैक भी तो चलो अब हम चलते हैं कबाड़ी वाले के पास उसकी मशीन पर देखेंगे कि इन इन तीनों बैक्स का वेट क्या आता है कर दो चलते हैं बैक्स का वेट कर दो चलते हैं कर दो चलते हैं बैक्स का वेट कर दो चलते हैं दो चलते हैं बैक्स का वेट कर दो चलते हैं झाल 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 तो यार अभी हम कबाडी वाले के पास जाके भी आ चुके हैं तो जो मेरा युटेंसिल्स वाला बैक था उसका वेट आया है क्लोट्स वाले बैक में से कुछ कपड़े निकालके हमें युटेंसिल्स वाले बैक में डालने हैं तो दोनों का जो वेट है वो इकल हो जेगा और जो मेरा कैबिन बैक था उसका वेट आया है चार किलो आट सो ग्राम तो उसमें अभी कुछ आइटम्स डालनी है उसका इतना जरूरी निये तो वो मैं वैसी ले गया था ताकि मैं दुनों में compare कर सकूं डिजिटल वेइंग स्केल में और कबाड़े वाले की मशीन में तो मेरा conclusion यही है कि जो डिजिटल वेइंग सकेल है उससे भी आप वेट कर सकते हो तो अभी मैं आपको बता देता हूं कि कितना difference आ पास आया 22 किल्व 500 ग्रम है तो डिफिरνस आप देख सकते हो जाRI नहीं है इसके बाद करें क्लोठस वाले बैग की तो डिजिटल वेइंग स्केल में सेवेट अप्रिज पास 23 किल्व 500 ग्रम् और रड़ी वाले डीजितल वेइंग सेढ़ चाहां पास 23 इ menteوي में Mus fluids 500 1990 तो डिजिटल वेंग स्केल भी सही है अगर आप इसे वेट करना चाहते हो जादा डिफरेंस नहीं है और यार डिजिटल वेंग स्केल से बैक को उठाना बहुत मुश्किल है तो बैक को हमें काफी देर तक उठा कर रखना पड़ता है क्योंकि वो जो वेंग स्केल है वो टाइम लेता है एक पटिकुलर वेट पे आने के लिए तो हमें 15-20 सेकंड तक बैक को उठा के रखना पड़ता है तो और वो हाथों में भी काफी चुगता है पेन करता है तो एक यही ड्रॉबैक है डिजिटल वेंग स्केल का कि उससे बैक को पकड़के रखना काफी मुश्किल है बैक को हैंक करना तो अब यह आपकी चौइस है कि आपने डिजिटल वेंग स्केल से अपने बैक का वेट करना है या कबाड़े वाले के मशीन पे तो यह थी यार मेरी हाउ टो चेक वेट और लगेज बैक技 की वीडियो तो वीडियो अगर आपको अच्ही लगी हो तो लाइक कर देना और अगर आपका कोई भी डव्ट हो तो कमेट कर देना so this is for today if you like my video don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon below we will meet again in next video till then stay safe stay healthy and thank you for watching my video you